Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम बनाने जा रहे हैं एक मेन कोर्स डिश जिसके इंग्रेडिएंट्स इतने सिंपल हैं, बट ये सब्ज़ी बहुत खास है क्योंकि आज की सब्जी है हमारी Creamy Paneer, जो किसी भी स्पेशल ओकेजन पे बनाई जा सकती है और इतने सिंपल इंग्रेडिएंट्स के साथ वो आपको अपनी किचन में आराम से मिल जाएंगे। इसलिए आज की इस मेरी रेसिपी को बिल्कुल मिस मत कीजिएगा, एंड तक देखिएगा। तो चलिए चलते हैं, बनाते हैं Creamy Paneer. बट उससे पहले आपको पता है आपको क्या करना है। Subscribe my channel and press the bell icon. Recipe पसंद आए तो लाइक एंड शेयर तो बनता है। तो चलिए बनाते हैं Creamy Paneer. सबसे पहले हम यहाँ पर अपने paneer के जो क्यूब्स हैं उन्हें हम शैलो फ्राई कर लेंगे। इससे paneer में थोड़ी एक बाइंडिंग हो जाती है जिससे ये paneer जो है वो टूटता नहीं और थोड़ा सॉफ्ट भी हो जाता है। सॉफ्ट एंड बहुत क्रंचीनेस आ जाती है, एक बॉडी मिल जाती है paneer को। इसलिए जब भी हम स्पैचुला चलाते हैं तो वो टूटता नहीं है और एक रिचनेस आ जाती है सब्जी में जब paneer के क्यूब्स एक सॉलिड फॉर्म में दिखते हैं। ये टोटली ऑप्शनल है, आप इसे शैलो फ्राई नहीं करना चाहते आप मत कीजिए। बट मैं जब यूजुअली घर में बनाती हूँ सब्ज़ी तो मैं नहीं करती, लेकिन जब स्पेशल कुकिंग करते हैं ना तो मैं ज़रूर इसे इस तरह से कोई भी paneer की सब्ज़ी होती है तो मैं क्यूब्स को शैलो फ्राई कर लेती हूँ। देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है ना, और सब्ज़ी में ये कलर बड़ा ही अच्छा लगता है और एक paneer का एक फ्लेवर इन्हांस हो जाता है अगर आप इस तरह से शैलो फ्राई करते हैं। अब देखिए दोनों तरफ से इसमें एक क्रंचीनेस आ गया है। अब हम इसे एक एक करके निकाल लेंगे और निकालने में भी एक ट्रिक है। इसके बाद हमने सीधा इसे किस चीज़ में निकालना है, पानी के बाउल में। डायरेक्ट तेल में से निकालिए और पानी के बाउल में डाल लीजिए। इससे paneer च्यू नहीं होता है, इसकी एक सॉफ्टनेस बनी रहती है और जो एक्स्ट्रा ऑयल है ना वो निकल जाता है। देखिए इस तरह से आप इसे 5 मिनट के लिए बस पड़े रहने दीजिए ऐसे, then उसके बाद इसे स्ट्रेन आउट कर लीजिए। Then अब एक फ्राइंग पैन में मैं ले रही हूँ पानी, अराउंड 2 to 3 glass पानी है ये, नॉर्मल जो पानी हम पीने के लिए यूज़ करते हैं वही। उसमें डाला है मैंने ये तेज पत्ता, हरी इलायची, हमारे होल स्पाइसेस होते हैं जो दालचीनी, लौंग, काली मिर्च, बड़ी इलायची, जो इजीली हमारे पास घर में होते हैं, उन्हें हमने पानी में डाला है। और ये कुछ काजू हैं क्योंकि ये ग्रेवी बहुत रिच ग्रेवी बनेगी। थोड़े से हमने लिया है यहाँ पे garlic, ginger cloves, as it is आप देख रहे हैं मैं डाल रही हूँ, मैंने बस इन्हें पील करा है। और ये है स्क्वायर पीसेस में मैंने कट करे हुए अनियन।
आप स्क्वायर में कर लीजिए, स्लाइस कर लीजिए, प्योरी नहीं बनानी है, रफली चॉप कर लीजिए। बस इस तरह से चाहिए हमें अनियन। और हम यहाँ पे इन्हें बॉयल करेंगे। इन सब चीज़ों को हमने बॉयल करना है। बॉयल करने से ये बहुत सॉफ्ट हो जाते हैं, इनका जो शार्पनेस होती है ना वो निकल जाती है और फ्लेवर बड़ा इन्हांस हो जाता है इनका। ये देखिए पानी का रंग भी बदल चुका है, हमारे अनियन का भी कलर थोड़ा सा लाइट हो गया ना। देखिए अब हम इसे पानी में से ड्रेन आउट कर लेंगे और जो बचा पानी होगा वो हमें बिल्कुल नहीं चाहिए, क्योंकि हमने इसको माइल्ड करना था और इस पानी में इनकी बहुत शार्पनेस है। ये सब्ज़ी बहुत माइल्ड फ्लेवर की होती है। देखिए इस तरह से मैंने इसे ड्रेन आउट कर लिया है। ये जो डार्क कलर ऑब्जेक्ट्स है ना, इसे हम निकाल देंगे। जैसे ये तेज पत्ता है, इसमें लौंग इलायची होते हैं ना, वो काली वाली, वो निकाल देंगे। अब इसे मैंने बिना पानी के ही एक फाइन प्योरी शेप में बनाना है, फाइन प्योरी। देखिए थोड़ा ठंडा हो जाए ना आप तभी करिएगा। अब इसमें मैं डाल रही हूँ 1 कप दही। घर का गाढ़ा दही है तो वही हम यूज़ कर रहे हैं। दही खट्टा नहीं होना चाहिए, नहीं तो वही एक सब्जी में थोड़ा आ जाता है सारनेस। उसकी एक प्योरी बना लेंगे। अब एक फ्राइंग पैन में लीजिए बटर और थोड़ा सा कुकिंग ऑयल, ताकि बटर हमारा जले नहीं, इसीलिए आप इसे नॉर्मल कुकिंग ऑयल में भी बना सकते हैं, बट ये रिच ग्रेवी डिश है तो बटर में ही इसका फ्लेवर अच्छे से आता है। बटर मेल्ट हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे अपने पाउडर स्पाइसेस, हल्दी, देगी मिर्च, धनिया पाउडर, और ज़्यादा खास मसाले नहीं पड़ते हैं इसमें, वही है जो रूटीन में हम यूज़ करते हैं। बस इनको डालने का टाइम और एक अलग वे में कब डालना है, टेक्सचर में डालना है, बस वही डिफरेंस होता है। मसाले तो देखिए वही हैं, एक बस उन्हें डालने का टाइम ड्यूरेशन है जो हमारी सब्ज़ी को एक नया शेप दे देती हैं, एक लुक दे देती हैं और एक नया एक फ्लेवर दे देती हैं। हमारे ये मसाले रोस्ट हो गए हैं। अब देखिए जो प्यूरी बनाई थी हमने अनियन वाली, उसे हमने यहाँ पर छान लेना है, क्योंकि ताकि हमें एक बिल्कुल एक फाइन मखमली ग्रेवी चाहिए, कुछ भी पार्टिकल नहीं चाहिए इसमें हमें, क्योंकि हम देखिए कुछ स्पाइसेस होते हैं ना रह जाते हैं, ये देखिए इसमें आ गए ना, जैसे इलायची होती है, काली मिर्च होती है, वो वाली चीज़ें हमें बिल्कुल नहीं चाहिए, एक बिल्कुल फाइन प्यूरी चाहिए। ये सब्ज़ी हम वाइट ग्रेवी में भी बना सकते हैं। अगर आप वाइट ग्रेवी में बना रहे हैं तो आप हल्दी या देगी मिर्च आप यूज़ मत कीजिए, बट मैं ये ऐसे ही कलर में बनाती हूँ, थोड़ा अट्रैक्टिव लगती है ना दिखने में। थोड़ा सा पानी डाल दीजिए इसमें। वो मैंने जो ग्राइंडिंग जार था, ये स्टेप यूजुअली हम सब अपने घरों में करते हैं, है ना, बस मैंने भी वही कर दिया है क्योंकि घर का खाना बन रहा है। ये देखिए अब इसे बॉयल आने तक हम इसे स्टर करते रहेंगे। मैंने इसमें कुछ ऐसा नहीं डाला है, टमेटोज़ नहीं डाले हैं क्योंकि कोई ज़रूरत नहीं है टमाटर डालने की, क्योंकि वो जो एक सारनेस और टैंगीनेस देनी है ना, वो यहाँ पर दही काम करेगी। आप चाहें तो इसमें से अनियन भी स्किप कर सकते हैं। देखिए इतनी रिच ग्रेवी और रिच डिश बनेगी, आप बिना अनियन टमाटो के भी बना सकते हैं।
अब दही यहाँ पे पक चुका है। अब हम डालेंगे इसका मेन इंग्रेडिएंट क्रीम। आप यहाँ पे घर की मलाई भी बहुत आराम से यूज़ कर सकते हैं। आप मलाई को बस थोड़ा सा फेंट लीजिए, उसे स्मूथ कर लीजिए, then आप अपनी इस सब्ज़ी में यूज़ कीजिए। देखिए कितना अच्छा क्रीमी टेक्सचर आएगा इस सब्ज़ी का और कलर देखिए कितना बढ़िया कलर बन जाता है, एक नया फ्लेवर आ जाता है। बिल्कुल घर बैठे रेस्टोरेंट स्टाइल की सब्ज़ी, बल्कि मैं तो ये कहूँगी रेस्टोरेंट से भी ज़्यादा अच्छी सब्ज़ी आप बना के तैयार करेंगे। बस देखिए कुछ नहीं हमने डाला, कोई कॉर्नस्टार्च कॉर्नफ्लावर कुछ नहीं डाला हमने इसको थिक करने के लिए। और यहाँ पर paneer के क्यूब्स अब एज it is इसमें डालेंगे, हमने उनकी फ्राई करके डाले हैं, ये बिल्कुल नहीं टूटेंगे और बहुत सॉफ्ट रहेंगे क्योंकि हमने इसे पानी में डिप करके रखा था। अब देखिए कुक कर लेंगे हम इन सब इंग्रेडिएंट्स के साथ। थोड़ा सा गरम मसाला, गरम मसाला ऐसी सब्जियों में सबसे एंड में ही डाला जाता है। थोड़ा सा हरा धनिया। अब कलर देखिए सब्जी का कितना कितना उभर के आ रहा है। येलो ग्रेवी के ऊपर हरा हरा धनिया और बीच में वाइट कलर के paneer के क्यूब्स। बहुत टेम्पटिंग सब्जी है, देखते ही मुंह में पानी आ जाता है। तो आप सोचिए आप जब खाएंगे तो एक नहीं आप 2 से 3 चपाती खा जाएंगे। जो बच्चे आपके घर में चपाती से या सब्जी से दूर भागते हैं ना, वो ये रोज़ मांगेंगे कि ऐसी सब्जी चाहिए। और बनानी कितनी सिंपल है, कुछ नहीं चाहिए। आप बिना अनियन के भी बनाइए, बिना टमाटो के भी बनाइए, ऐसी रिच ग्रेवी है, बहुत बढ़िया मज़ेदार सब्जी बनेगी। ये देखिए बस आप अपने दही को कुक कर लीजिए, थोड़ी सी क्रीम को कुक कर लीजिए अच्छे से, हो गई है तैयार सब्जी हमारी। देखिए ना तो ज़्यादा टाइम लगता है और ना ही ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स, और जो मसाले बिल्कुल नॉर्मल जो घर में पड़े हैं हमारे। लीजिए हो गई तैयार Creamy Paneer की सब्जी। बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत टेस्टी है, बस कहने को ही सिंपल है, है तो बहुत रिच डिश और बहुत खास सब्जी। खास मौक़ों पे बनाइए, नॉर्मल डे टू डे में बनाइए, क्योंकि बहुत सिंपल इंग्रेडिएंट्स है, कुछ मार्केट से लेने नहीं जाना है, सब आपको अपनी किचन में मिल जाएंगे। बनाइएगा ज़रूर और अपने एक्सपीरियंसेस Divya's Kitchen में ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ, तब तक stay at home, stay happy and stay fit. Thanks for watching Divya's Kitchen.